खबर अयोध्या से है। अयोध्या के हनुमानगढ़ी क्षेत्र में बीते दिनों महंत हनुमान दास के आवास के बंद कमरे में मिली लाश को लेकर Ayodhya Police ने बड़ा खुलासा किया है। Ayodhya Police के अनुसार हनुमानगढ़ी की सीढ़ियों पर भीख मांगने वाले भिखारियों ने शराब पीकर आपस में विवाद किया और उसके बाद अंधे व्यक्ति ने भगवान दास उर्फ दीपू सिंह उर्फ सूरदास ने ननकू निवासी बलरामपुर, जो भीख मांगकर हनुमानगढ़ी पर भिक्षाटन करता था, की गला दबाकर हत्या कर दी। पुलिस की माने तो घटना 26 अप्रैल की है। घटना के दिन मृतक ननकू ने आरोपी सूरदास के कमरे पर ही मुर्गा बनाया था और दोनों ने शराब पी थी। दोनों में आपसी विवाद हुआ, जिसके बाद आरोपी सूरदास ने भिखारी ननकू का गला दबाकर उसकी हत्या कर दी और कमरे में ताला बंद कर कर मौके से फरार हो गया। पुलिस ने मामले का खुलासा तो जरूर किया है, लेकिन उसमें कई सवाल उठ रहे हैं। पुलिस की माने तो इन दोनों में अक्सर विवाद होता था। हनुमानगढ़ी के इमली बाग क्षेत्र में आरोपी सूरदास ने कमरा भी लिया था, पर यहाँ पर घटना के दिन दोनों ने मुर्गा बनाया और शराब पी। हनुमानगढ़ी का वह क्षेत्र जहाँ पर मठ और मंदिर हैं, वहाँ पर मुर्गा और शराब कैसे पहुँची, ये बड़ा सवाल। दूसरा आरोपी मृत जिसने गला दबाकर हत्या की, उसकी 2012-13 में जहरीली शराब पीने से दोनों आँखों की रोशनी चली गई थी। तो आरोपी सूरदास अंधा है और उसने आँख वाले व्यक्ति की हत्या कैसे की? पुलिस के इन दावों पर तमाम सवाल उठ रहा है, लेकिन जाने क्या कुछ कहा क्षेत्राधिकारी अयोध्या ने।
दिनांक 28 चार तेईस को हनुमानगढ़ी के पास आवासीय परिसर मोहल्ला इमली बाग में महंत हनुमान दास जी के किराए के मकान में एक व्यक्ति का शव बरामद हुआ था। मामला संवेदनशील होने के कारण जनपदीय पुलिस प्रभारी श्रीमान उप पुलिस महानिरीक्षक, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक जनपद अयोध्या द्वारा एक टीम का गठन किया गया। इस टीम द्वारा घटना का अनावरण करते हुए उस कमरे में रह रहे भिखारी भगवान दास उर्फ मुन्नू सिंह निवासी कानपुर देहात को गिरफ्तार किया गया है। अभियुक्त ने बताया है कि उसके साथी भीख मांगने वाला ननकू सिंह निवासी बलरामपुर अक्सर उसके साथ मारपीट किया करता था। इसी क्रम में उसने उसकी गला दबाकर हत्या कर दी है और पुलिस की गिरफ्तारी से बचने के लिए मकान पर ताला लगाकर तथा चाबी अपने एक मित्र को देकर के चला गया था। जनपदीय प्रभारी पुलिस उप महानिरीक्षक एवं पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा घटना का अनावरण करने वाली टीम के लिए नगद पुरस्कार की घोषणा की गई है। अभियुक्त को गिरफ्तार करके न्यायिक अभिरक्षा हेतु न्यायालय में प्रस्तुत किया जा रहा है।